फ्रेंड्स, आज का हमारा लेक्चर स्टार्ट हो रहा है। 20 जुलाई है आज एंड डे है मंडे। देखिए आज बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ एनालिसिस भी है, एडिटोरियल सेक्शन भी है, जो आपको अच्छा लगेगा and you will definitely going to enjoy this lecture. तो स्टे ट्यून्ड, पूरा लेक्चर सुने, आपको ज़रूर फ्रूटफुल होगा आपके एग्जाम के लिए भी और बेसिक नॉलेज के लिए भी। तो विदाउट अ डिले चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। न्यूज़ एनालिसिस का पहला पोर्शन स्टार्ट करने से पहले अगर आप कभी मुझसे बात करना चाहते हैं या कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, आपके पास मैंने दो मेल आईडीज़ दे रखी हैं, इनमें से आप किसी पे भी करेंगे। देखिए 90% टाइम जो मैं फ्रिक्वेंटली ओपन रहता हूँ जिस वेबसाइट, जिस मेल आईडी पे, वो ये है। अगर आप इस पे करेंगे तो इमीडिएटली मिल जाएगा, इस पे मैं टाइम लेता हूँ, इस पे हमेशा रहता हूँ। तो आप दोनों में से किसी में करेंगे जवाब तो मिल जाएगा, पर तुरंत मिले ये पॉसिबल नहीं है। टाइम मिलेगा, ज़रूर मिलेगा जवाब। आइए, चाइना के ऊपर एक बहुत अच्छा न्यूज़ एनालिसिस था कि 1960 में जो इनका क्लेम था वो उससे बहुत अलग हो गए हैं आज की डेट में। तो ये हुआ कि अभी आपको पता है क्या हुआ, कंडीशन फेस ऑफ हुआ, 20 सोल्जर्स की डेथ हो गई और बहुत बुरे इश्यूज थे, स्टैंड ऑफ बहुत ख़तरनाक चला, पीपल रेवोल्यूशन आर्मी जो कर रही थी वो चीज़ें हमें दिखी। पर 1960s में जो उनकी कंडीशन थी वो अलग थी। उस टाइम पे फिंगर 8 तक बेटा हमारा पार्ट था, उसको हम नहीं बदल सकते थे। आज हमें फिंगर 4 से आगे नहीं जाने दिया जाता। अब ये एक बड़ा इशू है, फिंगर 4 से आगे हमें नहीं जाने दिया जाता। ऑल दो जो अभी जब बात हुई है तो फिंगर 5 तक पीछे हटे हैं और हम फिंगर 2 तक पीछे हटे हैं। तो ये थोड़ा अजीब हो गया है कि जो फिंगर 8 तक हम क्लेम करते थे, आज हमें फिंगरेज 2 तक ही रहना पड़ रहा है। तो इसके लिए कहीं ना कहीं हमें देखना है। तो हमने ट्रेस किया हिस्ट्री को, हम गए जब बैक हिस्ट्री में तो हमें पता चला कि जब नेहरू और के टाइम पर चाइना के प्रेसिडेंट से बात हुई थी, उस टाइम की कंडीशन कुछ और थी। तो जवाहरलाल नेहरू और चाइनीज़ प्रीमियम जो एलाइनाई के बाद जब बात हुई थी तो उस टाइम पे इनकी कंडीशन कुछ और थी। फाइनल टॉक जब हुई थी तो पूछा गया कि पॉइंट आपका क्या है, तो उन्होंने बोला था 78 degrees and 49 minutes east, latitude 33 degree 44 minutes north. ये लाइन आप ध्यान रखिएगा। इस एरिया को अगर आज आप देखते हैं तो ये फिंगर 8 तक आता है। तो जाहिर सी बात है जब फिंगर 8 तक आता है तो इसको कैसे ट्रांसफ़र किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है, कोई कंडीशन नहीं है कि इसको हम बदलें। तो हमें इसे फॉलो करना था, मानना था, हमने माना नहीं। उसके बाद और भी चीज़ें पूछी गई थी कि भैया हाइट, पीक, लोकेशन पास से सब बता दे। चाइनीज़ ने तब भी बोला था 78 लॉन्गिट्यूड, 30 मिनट्स ईस्ट और 34 और 46। तो ऑलमोस्ट गेस्ट गेस्ट लाइन ऊपर और नीचे वाली सेम आ रही है। तो जाहिर सी बात है ये हमारी कंडीशन ऐसी थी तो ऐसी रहनी चाहिए। फिर जब क्लैश हुआ तो उस टाइम पे कंडीशन बढ़ गई, वायलेंस पहली बार हो गया, ये टेंट लगाने लगे, चीज़ें करने लगे, ये आज से नहीं अपनी इंक्रीजमेंट को बढ़ाते रहते हैं और बाद में उस एरिया को अपने पास क्लेम करते हैं। इन्होंने रोड्स भी बनाए वहाँ पे, हमने मना किया तो उसके बाद कह रहे हैं हमारा एरिया है। इसके बाद म्यूज़ियम वर्क है। देखिए प्राइम मिनिस्टर के लिए एक म्यूज़ियम बनने वाला था, तो उसके लिए बात चल रही थी, तो चीज़ें चल रही थी, म्यूज़ियम पूरा जितने प्राइम मिनिस्टर आज तक उनसे रिलेटेड था। अब डिलेड हो रहा है, अब इसकी टेंडर किया गया ऑनलाइन, तो इसमें एक है moving pixels private limited film designer studio है, जिसने फिर एक बार मोदी सरकार और ट्रंप इवेंट नमस्ते ट्रंप को ऑर्गेनाइज किया था। अदर बिडर्स हैं विजुअल क्वेस्ट प्राइवेट लिमिटेड और ND art world private limited, EDC creative technology solution और E factor entertainment private limited, famous digital studio limited. ये सब भी बेटा अपनी बिड दे रहे हैं। ये सब चाहते हैं कि ये पीएम के म्यूज़ियम को बनाने में सपोर्ट करें। अब देखते हैं ये कब हो सकता है। जो ये एरिया है बेटा टेन थाउजेंड स्क्वायर फीट एरिया में म्यूज़ियम बनेगा। Three D and touch enable displays होंगे इसमें, ऑडियो विजुअल प्रोजेक्शन होगा, होलोग्राम्स होंगे, हर चीज़ें यहाँ पे दी जाएंगी ताकि आप इसको देख पाएँ। इसकी टोटल कॉस्ट जो है वो बेटा 226 करोड़ है, कम नहीं है। देखते हैं किसको मिलता है। यूएन में अभी याद है मोदी साहब ने बोला था कि रेजोल्यूशन की ज़रूरत है, ड्राफ्ट करना है, चेंजेस की ज़रूरत है, पर अभी वो बहुत स्लो चलेगा। आपको पता है जो कंडीशन है अभी इसमें कुछ नहीं हो सकता। तो नेशन जनरल असेंबली में जो चीज़ें होनी थी रिफॉर्म की वो आज भी बैकड्रॉप पे है। 2003 में वॉर ऑन टेरर हो गया, 2005 में रिफॉर्म की बात की गई, वो फिर पीछे चला गया, 2005 में बात की फिर पीछे चला गया। आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, डिमांड है। देखिए यहाँ पे है क्या, आप समझिए, अगर आप वर्ल्ड मैप को देखें तो वर्ल्ड मैप में कंडीशन बहुत सारी चेंज है। एशिया में सिर्फ एक सीट है, पॉपुलेशन अगर आप देखेंगे तो तकरीबन two third of the world population पूरा एशिया लेके बैठा है। यूरोप में दो सीट्स हैं, बल्कि यूरोप की पॉपुलेशन भी बहुत कम है। यूएस के पास अपनी सीट है ही है, तो अफ्रीका अमेरिका को ये करता ही है। साउथ अमेरिका के अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के पास एक भी सीट नहीं है। तो जैसी बात है, एशिया में एक सीट इनहेंस होनी चाहिए, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एक दो सीट्स मिलनी चाहिए। तो इन सबको देखते हुए रिफॉर्म्स की जरूरत है ताकि मेंबर्स इंटर किए जा सके और परमानेंट मेंबर्स बढ़ाए जा सकें। देखिए कब होता है। इसके बाद डीजीसीआई ने ग्लेनमार्क को नोटिस दी है कि भैया आप रेट नहीं बढ़ा सकते दवाई का। फेविपियर जो है, फेविपिरविर को ये फेविफ्लू के नाम से बेटा बेचते हैं और ये ड्रग्स जो है 27% बढ़ा दिया गया है। इसका मतलब ये तकरीबन 20 रुपये बढ़ा दिया गया है। पहले ये 50 या 55 रुपये की दवा थी, अब 75 एम आर पी इसकी कर दी गई है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी। ये है जो कोरोना वायरस में बहुत ज़्यादा काम आ रही है और बहुत कर रही है। ग्लैनमैक्स इसको बना रहा है, तो इसको नोटिस दी गई है डीजीसीआई की तरफ से कि बेटा आप इसे नहीं चला सकते। Move with the times educational जो है इसको सपोर्ट करना है, टेंटेटिव मॉडल्स हैं, अपग्रेड और अपस्किल करनी है। देखिए आज की डेट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम हायर एजुकेशन लेते हैं, सारे काम करते हैं और फ्यूचर में लार्जेस्ट यंगेस्ट पूल जो होगी इंडिया के पास होगी 2030 तक। तो जाहिर सी बात है वो सिर्फ एक वोकेशनल लर्निंग से या सिर्फ एजुकेशनल लर्निंग से नहीं, इन्हें दोनों की ज़रूरत है। आज की डेट में चीज़ें बदलनी पड़ेगी, कन्वेंशनल माइंडसेट हमारे काम नहीं आएगा। तो जैसी बात है, आज स्किल चाहिए, डिग्रीज नहीं चाहिए। हमारे यहाँ जो कॉपी पेन वाला एग्जाम है और बुक्स याद करके एग्जाम देना है, ये किसी काम का नहीं। तो हमें कोशिश करनी है कि एकेडमिक मॉडल को बदलें, चीज़ों को अपडेट करें ताकि चीज़ें फ्यूचर के लिए हमारे लिए बेहतर हो। याद रखिए, एजुकेशन सिस्टम तभी इंप्रूव होता है जब हम स्किल दें, ना कि नॉलेज। नॉलेज और स्किल दोनों साथ में होगी तो फ़ायदा होगा। रीइमेजिनिंग द टीचर रोल, देखिए अभी तक टीचर क्या था, वाइट बोर्ड पे पढ़ाता था, नोट्स अलाउड बोल देता था, बच्चे लिख लेते थे, होमवर्क दे देता था, चला जाता था। आज पीपीटी बनाना, जैसे वॉइस ओवर्स करना, कैरी करना, वर्चुअल रियलिटी और आर्टिफिशियल रियलिटी, इन सब पे रहना, वीआर और एआर का यूज़ करना, आ, कहीं ना कहीं आज हम इंटेलिजेंस पे आ गए हैं, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम यूज़ करने लगे तो बहुत बड़ी चीज़ है। आज टीचर को बहुत बड़ा रोल प्ले करना है इन सब चीज़ों को। देखिए बच्चे जिससे सीखे हमें वो करना चाहिए। आज टाइम आ गया न्यू नॉर्मल का, हमें चीज़ें बदलनी है, टीचर्स को जागना पड़ेगा, उनको अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा। विदाउट अपडेशन और टेक्नोलॉजीज़ के साथ चले बिना उनका काम नहीं चलेगा। आपको ध्यान रखना है, बच्चों को स्किल्स देने के लिए कुछ यूनिक करना है तो आपको ये करना पड़ेगा। इसके बाद वोकेशनल एजुकेशन की बात की जा रही है। वोकेशनल एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट रिजॉर्ट है। अगर सोसाइटी में <clears throat> अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म करना है, सॉरी <clears throat> अगर अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म करना है तो हमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि हमें वोकेशनल ट्रेनिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, जो बहुत ज़रूरी है आज की डेट में। तो उस वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए हमें लगना पड़ेगा। सेवन शेड्यूल में ये सारी fourteen schedule, entry fourteen of seven schedule constitution of India में है। आप इसमें एग्रीकल्चर एजुकेशन से लेकर स्किल, क्राफ्ट्स, आर्टिशियन, इन सब के बारे में एजुकेशन दे सकते हैं। देखिए जब ये सीखेंगे, वोकेशनल ट्रेनिंग जो होगी वो स्पेसिफिक एक्शनेबल टारगेट के लिए दी जाती है। इसको देने से फ़ायदा होता है, इससे लोगों की लर्निंग बढ़ती है और फ्यूचर में काम भी बढ़ता है। तो जाहिर सी बात है आपको कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट लोगों का करना पड़ेगा। कोविड नाइन्टीन में डेथ जो है छः लाख से ऊपर चली गई है, है ना। हांगकांग में भी यही कंडीशन है कि फिर से कोविड नाइन्टीन इमर्ज हो रहा है, वर्ल्ड इन्फेक्शन बढ़ता जा रहा है, मैक्सिको और हर जगह बहुत बुरी हालत है। इंडिया भी इसे नहीं सरप्रेस कर पा रहा, ब्राज़ील भी नहीं कर पा रहा। तो टू मिलियन के आसपास है और इंडिया में रिकॉर्ड हुआ है अप्रॉक्स वन मिलियन। तो थोड़ी कंडीशन बुरी है, हम सबको ध्यान देना पड़ेगा हम कैसे इसे सही कर सकते हैं, ट्रेसेबल कंडीशन कैसे आ सकती है। चाइना और उइगर मुस्लिम्स के साथ हमेशा बुरा करता है, इसके बारे में यूके भी बोल रहा है। देखो उइगर मुस्लिम्स के साथ अभी क्या हुआ था, इन्हें कैंप्स में डाल दिया गया था, ठीक है। तो जब इनको आइसोलेशन में डाला गया, उनके लिए डिटेंशन कैंप्स बनाए गए, तो लोगों ने कहा कि अब ये ख़त्म हो जाएंगे, इनको फैमिली से नहीं मिलने दिया जाएगा। तो ये बोला गया कि नहीं नहीं नहीं, ये ऐसा नहीं है। चाइना ने बोला हम इनको वोकेशनल ट्रेनिंग दे रहे हैं ताकि ये फ्यूचर में काम कर पाएँ। तो ये थोड़ा है। और आज मुस्लिम्स को वहाँ पे बहुत बुरी हालत है, बहुत हार्श मैनर में उन्हें वहाँ रखा जाता है, तो इन चीज़ों को वहाँ समझना पड़ेगा।
आइए एडिटोरियल सेक्शन पे चलते हैं। देखिए एडिटोरियल भी थोड़े इंपॉर्टेंट दिए गए हैं। पहला, make the right call on the Malabar going Quad. देखिए यहाँ पे इंडिया ने क्या किया है, इंडिया ने आ, मालाबार में जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होती है वो यूएसए, जापान एंड इंडिया के साथ होती थी। इसमें इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को भी welcome कर लिया। देखिए इंडियन ओशियन जो है उस रीजन में ये अपने साथ रखना चाहते हैं इनको भी। चाइना के साथ जो इनकी कंडीशन बनी है, बीजिंग को क्लियर सिग्नल देना चाहते हैं कि ये फोर नेशन एक साथ खड़े हैं आपके अगेंस्ट, तो ना तो आपको साउथ चाइना सी में बैठने देंगे, ना ही इंडियन ओशियन में आपकी कंडीशन आने लगी। ऑल तो चाइना वहाँ पे है इंडियन ओशियन में, बट कभी भी इसने टेरिटोरियल वाटर जो इंडिया के हैं इनके लिए कुछ नहीं गलत किया, कभी भी इनके टेरिटोरियल वाटर में इंटरफेरेंस करने की कोशिश नहीं की। अभी भी पीसफुल है, तो इंडियन ओशन में ऐसा कोई खतरा अभी तक उन्होंने क्रिएट नहीं किया। अब हमें क्लियर आना है, बहुत फ्यूचरिस्टिक वे में रहना है कि हम क्या करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं। एशिया पैसिफिक की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है क्वाड हमें चलना चाहिए। हम अपनी कंडीशन, अपनी चीज़ों को रख सकते हैं, कर सकते हैं। बट ये ध्यान रखें कि हम अपने चाइना के साथ कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ाने की कंडीशन में ना आए, ये हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। वो बहुत कॉशियस है इन सब चीज़ों को लेकर। फिलहाल अभी तक है पीपल लिबरेशन आर्मी की नेवी जो है उन्होंने कभी भी हमारे लिए कुछ बुरा नहीं किया, वो आज भी अपनी साथ है मिलिट्री पावर और बीजिंग की जो है बेनिफिट जो होगा इन्हीं को होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है अपनी कंडीशन में एज इट इज़ है। वॉशिंगटन टोक्यो ये जो है China threats in Indian Ocean पे बिलीव नहीं करते, तो जाहिर सी बात है पीएलए जो है वो पैसिफिक ओशियन में भी खतरा क्रिएट कर सकता है। तो जाहिर सी बात है इसको कोई भी मना नहीं कर सकता कि इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन दोनों बहुत कंडीशन में बुरे हैं। तो एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होती है बे ऑफ बंगाल में, यूएस जापान की नेवीज आती हैं और सस्टेनेबल सर्विलेंस और डिफरेंस ऑपरेशंस होते हैं इंडियन ओशन रीजन में। तो ये तो ऑस्ट्रेलिया प्रोबेबली से ज्वाइन कर सकता है, अगर नहीं करता तो बात अलग है, देखते हैं क्या होगा। पर एक क्वाड एक अच्छा स्ट्रॉन्ग हुड है जो चाइना को टैकल करने के लिए हमारे प्लान में ऐड हो सकता है। क्वाड बहुत दिनों से चल रहा है। क्वाड वर्ल्ड जहाँ पे आएगा वहाँ पे USA, India, Japan and Australia आप ऐड कर दीजिएगा। अगर आप चाहें तो क्वाड एक बार रीड कर लीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं मैं इसके लिए कोई स्पेशल लेक्चर बनाऊँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं ज़रूर बनाऊंगा। बहुत केयरफुल हमें रहना है इन सब चीज़ों के लिए। हमें ध्यान रखना है कि मालाबार एक्सरसाइज हम ज़रूर करें, बैड आइडिया नहीं है, बट हमें ये ज़रूर ध्यान रखना है कि चाइनीज़ नेवल पावर कभी भी कोई ऐसी कंडीशन नहीं बना रही वहाँ पे, तो हमें इस पर ध्यान देना पड़ेगा। फ्रेंडली फोर्सेस के साथ रिलेशन बनाना या ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करना कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। यूएस चाइना भी बहुत जगह करता है, बट ठीक है। पॉलिसी रिट्रीट जो ट्रंप ने अभी किया था स्टूडेंट्स के लिए और H one N one visa सब रोके थे, इन सब के बारे में बात है। H one B visa and all के बारे में बात चल रही है, देखते हैं क्या होता है। देखिए यहाँ पे जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं उससे जॉब की प्रॉब्लम होगी और कहीं ना कहीं यूएसए की इकोनॉमी भी इस वक्त सफ़र कर रही है, तो उसको इम्प्रूव करने के लिए इस पॉलिसी पे सोचना पड़ेगा। फेडरल लॉ के को चैलेंज किया गया है फेडरल कोर्ट में, देखते हैं इस चैलेंज से क्या होता है। ये क्रूअल है, इलीगल है, इन सब कंडीशंस को हमें बदलना पड़ेगा। एम्प्लॉयमेंट के जनरेशन और इकोनॉमी को बूस्ट करने की कोशिश करनी है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है इस पर।
आप देखिए रूल ऑफ लॉ में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये पांच पॉइंट्स दिए गए बहुत अच्छे कि दुबे ने पब्लिकली सरेंडर किया मध्य प्रदेश में, अगर वो चाहता तो वो भाग सकता था, है ना, जो ऐसी कुछ नहीं है। जब वो यहाँ पे भाग चुका तो वहाँ क्यों नहीं भागा। दूसरा, आ, जब वो ट्रैवल कर रहा था डिफरेंट कार में तो ऐसा क्यों हुआ कि वो ओवरटर्न हो गई, ठीक है। इसके बाद थर्ड है, जो मीडिया कन्वॉय चल रहा था उसे उज्जैन में क्यों स्टॉप कर दिया गया एक्सीडेंट से पहले। इसके बाद फोर्थ, दुबे अगर क्रिमिनल था और उसे हैंडकफ क्यों नहीं किया गया, क्योंकि वो क्यों पिस्टल लेके वो भाग पाया। पांचवा, he was shot in chest while running away, अगर वो दौड़ रहा होता तो उसके कपड़ों पे और उसके पीछे डेड किया जाता, चेस्ट पे कोई नहीं करना था। तो ऐसे और भी फाइव एट्स हैं इसके जो थे उनको भी इसी मैनर में मारा गया था। <clears throat> तो ये कंडीशन बनती है, पांच रीज़न है तो डाइजेस्ट नहीं होते। ये नहीं कहा जा सकता कि इनकी कूलिंग गलत है, हम नहीं कह रहे कि दुबे साहब को गलत मारा गया, बट प्रॉब्लम ये है कि दुबे साहब जब मारे गए, चीफ मिनिस्टर से कहा गया कि जुडिशरी में इन्हें कैसे मार दिया गया, तो इन्होंने कहा कि अगर कोई अपराध करेगा तो उसे ठोक दिया जाएगा। तो ये जो ठोकी राज है इसके बारे में भी मीडिया बता रही है कि गलत चीज़ है, ये नहीं होना चाहिए। आ, ठोकी राज की कंडीशन है, जाहिर सी बात है आज की डेट में यूपी गवर्नमेंट इसको जानती थी और लोग जानते थे कि अगर ये कस्टडी में जाता तो कई लोगों के फेस ओपन होते और चीज़ें हमें पता चलती, तो हमें ये नहीं करना चाहिए। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेट ऑफ महाराष्ट्र ने बोला था कि कोई भी इनकाउंटर होता है तो वो उसे किलिंग्स में लिया जाएगा, state criminal investigation department CID जो होगा इसको चेक करेगा और इसके बाद वो देखेगा, और अगर कुछ निकलता है तो मजिस्ट्रेट इंक्वायरी होगी। सेक्शन 176 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर इसके बारे में बोलता है। <clears throat> डिसएग्री गाइडलाइंस बहुत सारी हैं कि एफआईआर हुई 16 किलिंग्स सेम इसी तरह से पहले भी कर चुकी है, ठीक है, तो अभी तक इस पर कुछ नहीं हुआ। उसके बाद सिटीजन्स अगेंस्ट हेट की बात करी जाए तो इन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें बोली हैं कि भाई यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। सीआईडी इन्वेस्टिगेट कर सकता है, मजिस्ट्रेट की कंडीशन जो भी आपको ऊपर बताई वो होती है। यूपी गवर्नमेंट ने बोला है कि इससे बात एक और चीज़ है कि यूपी शोज़ की NHRC and Supreme Court guidelines need to be reworking. अब उसके बाद यूपी गवर्नमेंट ने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई है, एसआईटी बोलते हैं, जिसको SIT comprise deputy inspector general DIG हैं पुलिस के रविंद्र गौड़, इनको दिया गया है। और जो डीआईजी साहब हैं इनके ऊपर खुद ही जुडिशियल किलिंग के कई सारे एक दो केसेस सीबीआई में लगे थे, उस पर भी इनकी इंक्वायरी चल रही थी, उसके बाद इन्हीं को इसका वो बना दिया गया है। तो अब ये जो इंक्वायरी है ये होती है, क्या होता है इसको तो हमें नहीं पता, बट हमें ध्यान रखना है कि आज पुलिस की और इनकी अकाउंटेबिलिटी की क्वेश्चंस मार्क बहुत हो रहे हैं। देखिए, जुडिशियल कस्टडी में लोगों का मारा जाना या अरेस्ट होने के बाद उनको इनकाउंटर में मार देना, ये दोनों कंडीशंस जो हैं कहीं ना कहीं monopoly of the police department and state government दिखाती हैं। तो आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए, इन कंडीशंस को चेंज करने की ज़रूरत है।
अब इन कंडीशंस के दम पे, इन कंडीशंस को चेंज करने की ज़रूरत है। अब इन कंडीशंस के दम पे हम लोग नहीं रह सकते, तो हमें सोचना पड़ेगा। अब एंटी टॉर्चर लॉ सेपरेट क्यों है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको पता है तमिलनाडु वाली कंडीशन है, रिपीटेड आर्टिकल है, बहुत ज़्यादा नहीं समझाना, आप बस इसमें बेसिक चीज़ समझ लीजिए जो आपको मैं बता रहा हूँ। इसी पेज पे बाकी पेज आप एक बार रीड कर लीजिएगा। फादर सन को लॉकडाउन को वायलेट करने के चक्कर में पकड़ा गया, फिर पुलिस कस्टडी में इतना टॉर्चर किया गया कि इनकी डेथ हो गई। इसके बाद मीडिया ने इस क्वेश्चन को उठाया। इसमें कई सारे ऐसे ह्यूमन राइट्स के केसेस थे जिनके बारे में यहाँ बताया गया है। इसके बाद बेटा जब ये हुआ तो सीबीआई की इंक्वायरी लगी और जो इंस्पेक्टर्स थे उन सबको, जो पुलिस ऑफिसर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, उनको आज अरेस्ट कर लिया गया और उनकी नौकरी जा चुकी है। तो जाहिर सी बात है ये गलत चीज़ है। देखिए पुलिस के पास अपनी अकाउंटेबिलिटी होती है, उनके पास खुद प्रॉब्लम होती है, उनको चीज़ें करनी चाहिए। तो दीपक गुप्ता जो रिटायर्ड जस्टिस हैं, उन्होंने कहा था कि जो लॉ है उसमें हमें the investigation the procedure is not fair. तो जाहिर सी बात है हमें इसको फेयर बनाना पड़ेगा और police need to be trained better, और पुलिस को भी प्रॉपर ट्रेंड हमें करना पड़ेगा। तो थर्ड डिग्री मेथड जो है वो रिप्लेस होने चाहिए साइंटिफिक स्किल से। तो भाई कई सारे मेडिकल एंड साइंटिफिक स्किल्स है जिससे करना चाहिए। तो इससे ये होगा कि भाई आप किसी को मारेंगे नहीं और टॉर्चर करने की कंडीशन आएगी ही नहीं कभी। आप इंजेक्शंस दे दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, बट ऐसे टॉर्चर करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। अब सबसे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल जो बेटा आज का आपको पढ़ना है, आ, पायलटिंग प्रोटोकॉल ऑफ एकोमोडेशन। देखिए ये बहुत बेहतरीन आर्टिकल लिखा गया है, बहुत अच्छा है। इसको समझने से पहले आप कुछ बेसिक पॉइंट समझिए। देखिए आईएनसी जब बनाई गई थी तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के बनाने की कंडीशन और थी। ये पूरा वही लिखा है जो अभी आ, गहलोत गवर्नमेंट और राजस्थान में चल रहा है पायलट के साथ, वो कंडीशन है। आज की डेट में जब आईएनसी बनी थी तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया गया था। उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस की लीडरशिप ओल्ड मैन्स के हाथ में भी रही, उसके बाद यंग्स के हाथ में भी है और यंग्स के हाथ के बाद फिर से ओल्ड मैन्स के हाथ में चली गई। अब देखिए क्या हुआ, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी तो बहुत सारे सीनियर और ओल्ड लीडर्स थे जो आपके यहाँ इसमें चलते रहे। इसके बाद गांधी एरा आया। गांधी एरा में ही 1929 में जब हमने कंप्लीट इंडिपेंडेंस का रेजोल्यूशन पास किया, उसी टाइम पे गांधी जी ने यंग हैंड्स में कांग्रेस को दिया और नेहरू को कहा कि नेहरू इसे संभालेंगे। इन्होंने कहा जमाना है मोटिवेशन का, चीज़ों का और एनर्जी का, तो एनर्जी के लिए यंग लीडर नेहरू से अच्छा कोई नहीं था, तो उन्हें वहाँ पर बना दिया गया और एक डिसिप्लिन्ड ऑर्गेनाइजेशन बनाया नेहरू ने। ऐसा नहीं कि इन्होंने कुछ अच्छा नहीं किया, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छे ब्रेकिंग पॉइंट ये लाए। इसके बाद हमारा देश आज़ाद हो गया। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो बेटा वल्लभ भाई पटेल और नेहरू पे सबने ट्रस्ट किया। उसके बाद भी सोशलिस्ट पार्टी, जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी थी, ये आ, थोड़ा अलग इनसे रहने लगी। इसके बाद और लीडर जैसे आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण ने इनसे दूर होना अपने ओल्ड कैमरेट से ज़रूरी समझा। उसके बाद आचार्य कृपलानी, एन जी रांगा, ये भी जो थे ये भी चले गए डिफरेंसेस में। इसके बाद रफ़ी अहमद और अजीत प्रसाद ये थे, ये बाद में वापस आए क्योंकि फोर्स ऑफ पेस था। उसके बाद लोगों को ये लगा कि भैया आ, इनका फेस बहुत इंपॉर्टेंट है, वोट हम नेहरू के नाम पर ही पाते हैं तो इन चीज़ों को हम छोड़ नहीं सकते। तो ज्वाइंटली नेहरू जब तक रहे तो नेहरू एरा में नेहरू की मोनोपोली रही। नेहरू की जैसी डेथ हुई उसके बाद लीडरशिप जो थी 64, 66, 67 में चेंज हुई। इसके बाद इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई एक टाइम पर कलीग थे, कैबिनेट कलीग्स थे। फिर कांग्रेस वैक्यूम में वर्क करने लगी, पॉलिसीज़ इनकी अलग हुई, स्ट्रॉन्ग होल्ड आया। फिर गांधी जब आए, इंदिरा गांधी, तो उन्होंने पूरा मोनोपोली चेंज कर दिया। प्रेसिडेंटशिप सीधे कांग्रेस के हाथ की जो थी वो गांधी फैमिली के हाथ में आ गई। उसके बाद इमरजेंसी के बाद तीन साल के लिए मोरारजी देसाई, चरण सिंह और जगजीवन राम की जनता दल ने आ, रूल किया, बट रूल का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, इसके लिए वो ख़त्म हो गए। नाइनटीन एटी नाइन में जनता दल गवर्नमेंट टॉर्चर की गई और वीपी और ये सब जो बने, पर ब्रेकिंग पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था। इसके बाद फिर से कोई पार्टी नहीं आई, कांग्रेस काम करती रही। फिर भारतीय जनता पार्टी तैयार की गई एल के आडवाणी और अटल बिहारी वाजपेयी के साथ। अटल बिहारी मासेस के बहुत इंपॉर्टेंट लीडर थे, पर इनको भी बहुत स्ट्रगल करना पड़ा। ऐसा नहीं कि एक दिन में हो गया। स्टेट में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, सेंट्रल में ये थे, तो रिलेशनशिप बहुत अच्छे नहीं चल रहे थे। कई सारी प्रॉब्लम्स थी जिनको सॉर्ट आउट करना जरूरी हो गया था, तो ये कंडीशन चलती रही। इसके बाद आज इंडियन नेशनल कांग्रेस की क्या हालत है, आज बीजेपी जो है एक आ, सुनामी की तरह इनके लिए है जो पूरा पूरा कांग्रेस उड़ाई जा रही है। तो कांग्रेस को थोड़ा सीरियस होना पड़ेगा, अपनी लीडरशिप क्वालिटीज़ को चेंज करना पड़ेगा, उनको अपनी कंडीशंस को बदलना पड़ेगा, उनको सोचना पड़ेगा कि लीडरशिप क्वालिटीज़ को कैसे बेहतर किया जा सकता है, क्योंकि अगर लीडरशिप क्वालिटीज़ अभी बेहतर नहीं करेंगे तो इन्हें दिक्कत होगी। यंग लीडर्स, यंग यूथ की इन्हें ज़रूरत है, तो उस पर इन्हें बेशक ध्यान देना पड़ेगा, उसके बिना फ्रूटफुलनेस इनकी लाइफ में नहीं आएगी। तो इन्हें सोचना है कि कैसे इसे करेंगे। आज पायलट साहब के साथ जो हो रहा है उसको हमें ध्यान रखना है, वो यंग लीडर हैं, बहुत अच्छी कंडीशन थी। कांग्रेस को रिवॉच करना चाहिए अपनी कंडीशन को और कोशिश करनी चाहिए कि रिलेशंस रीबिल्ड रहें। आज का बेटा मेंस का क्वेश्चन है, vocational course must be added in the academic studies for the skilled educated youth. अगर देखिए ये चीज़ होगी तभी हम अपने अनएम्प्लॉयमेंट के स्लैब को ख़त्म कर पाएंगे, कम कर पाएंगे, ग्राफ को डाउन ले पाएंगे, वरना ये अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जाएगा। कोविड नाइन्टीन ने कंडीशन और बिगाड़ दी है। तो अब वोकेशनल ट्रेनिंग की हमें ज़रूरत है, इस पर ध्यान देना है, तो क्रिटिकली इसे कमेंट करिए। आज का लेक्चर इतना ही बेटा, आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, God bless you all, take care, bye bye.